हे दोस्तो आपने कभी साइनफील्ड स्टाटेजी के बारे में सुना है अगर आपको नहीं पता तो बता दू जरी साइनफील्ड यूएसे के बहुत ही फेमस कमेडियन है जो वर्ल्ड के टॉप हंडर्ड कोमेडियन्स ओफ अल्ल टाइम के लिस्ट में आते हैं उनकी नेट व कमेडियन बनने के ऊपर कुछ टिप्स मांगता है तो इसके उपर साइनफील्ड बस इतना बोलता है राइट बैटर जोक्स नो आइसेक पूछते हैं कि यह मैं कैसे कर सकता हूं तो साइनफील्ड अगीन रिपीट करते हैं कि देखो एक अच्छा कमेडियन बनने के लिए त तुम कहीं पर रख सकते हो अपने दिवार पे डेस्क पे और इसके साथ में एक रेड़ मारकर भी रख लो और जिस भी दिन तुमें एक जोक लिखते हो उस दिन मारकर से उस दिन को X से क्रॉस कर देना नो रेगुलरली जब कुछ दिन तुम ये करोगे न तो तुम्हें तुम एक अच्छे कमेडियन बन जाओगे नो ये सुनकर आइसेक को बहुत लगता है उन्हें लगता है कि यार जो साइन फिल्ड है वो किसी किताब की बात ही बोल रहा है लेकिन नहीं साइन फिल्ड उन्हें करते हैं कि मैं भी इस चीज़ से एक अच्छा कमेडियन बना अगर आपके अंदर आपको जिम जाने के हैबिट को बनाना है तो एक कैलेंडर लो और हर दिन एक क्रॉस डाल दो सके उपर और मानलो शाद एक दिन आप नहीं भी गये तो भी जब आप अपने कैलेंडर को देखोगे तो आपके अंदर से एक मोटिवेशन आएगा तब एंड तक 37 ताइम्स बेटर हो जाओगे अब यह 1% से बेटर बनते हैं आप कर सकते हो हर दिन एक्टिविटीज करके बट कौन सी एक्टिविटीज करना है वो कौन सी साथ एक्टिविटीज है जो आपको अंस्टॉपबल बना सकती है जो आपको लिटरली नीचे से बहुत जा सकती है वही साथ हैबिट्स आज मैं आपके साथ शेर करने वाला हूं कई अलग-अलग बुक के रेफरेंस से लेके जो मैंने पिछले 6-7 सालों में पड़ी है तो चलो देखते हैं एक एक करके उन हैबिट्स को जो आपको अपने इंदर डिवलप करनी चाहिए इस साइन बुक्स रीड़ करने ने लिटरली मेरी जिन्दगी को पूरा कम्प्रेटली बदल कर रख दिया है आज मैं जितना अपनी हल्थ के बारे में सोच रहा हूं जितने मैं पैसे कमा रहा हूं जितना अच्छे मेरे रिलेशन्शिप्स है जितना हम ज़्यदा है अपनी केलर एंड मार्सल ने दुनिया के सामने एक एविडेंस रखा जिसके अकॉर्डिंग रीडिंग क्या करता है ना कि हमारे ब्रेन को खुद से फिजिकली रिवायर कर देता है यानी अपने नियूरल कनेक्शन को वह और जदा बढ़ा देता है प्रहस साथी साथ रीडिंग के व जो आपके ब्रेन के कई सारे पार्ट्स को एक साथ एक्टिवेट कर देता है इसलिए रीडिंग को जिम से भी कंपैर करा जाता है जैसा जिम आपको फिजिकली स्टॉंग बनाने में हल्प करता है वैसे रीडिंग आपके ब्रेन के मसल्स को स्टॉंग बनाता है और आपको यह होगा mentally strong होना कितना ज़रूरी है जिन्दगी मां आगे बढ़ने के लिए अभी आता है next habit पे जो है pair your task with your biological prime times दोस्तों हम सब की life है अलग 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 दिन से बने है और इन अलग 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 टाइम होते हैं especially एक time तो ऐसा होता ही है जब हमारे अंदर बहुत सदा energy होती है जैसे कई लोगों को सुबा जल्दी उटने की आदत होती है वो अपनी morning में सबसादा productive feel करते हैं वहीं कुछ लोग को शाम में सबसादा energy मिलती है कुछ लोग रात भर जाक के भी काम कर पाते हैं इसलिए आपने देखा होगा जो successful लोग होते हैं कई बार वो लोग बहुत early जाकते हैं और कुछ successful लोग होते हैं जो लोग late night काम करते हैं और ऐसा कोई exact एक time नहीं है जब maximum लोग अच्छा perform करते हैं इसलिए यहाँ पर lesson ही है ना कि आपको random time पे अपने काम को set नहीं करना चाहिए जैसे के for example एक आदमी है जो सुबा चार बजो उटता है exercise करता जिम ज नहीं है उससे drive करने ही कोशिश करोगे तो वो नहीं चलेगी similarly आपका जो brain और body है ना उसके अंदर भी जो fuel होता है ना वो कुछ-कुछ time पर जादा होता है कुछ time पर कम होता है आपके लिए ज़रूरी है कि आप notice करो कि वो कौन सा time है जिसमें आपके energy सबस्यादा peak पे होत जाती है वो time पे आप shallow work जो होते है ना जिसमें ज्यादा mental energy नहीं लगती है उसे करने कोशिश करो again repeat करो तो जब energy ज्यादा होती है तब आप अपने important, urgent और significant task को करो और usually lunch के बाद या फिर ऐसे time पे जब आपके energy low आपको लगती है उस बीच में आप छोटे-बोटे insignificant काम कर सकते हो जो कई पर करना ज़रूरी होते है लेकिन उसके लिए इतनी mental energy नहीं लगती है ये एक habit भी आपकी life को completely change कर सकती है अब आते हैं third habit पे जो है meditation, pervasiveness, author Dan Harris ने अपनी life में बहुत जल्दी success अचीव कर ली थी, वो अमेरिका के one of the biggest news channels, ABC के news anchor बन चुके थे, but इतनी success अच प्रस्ट रहते थे, उनकी anxiety बढ़ती ही जा रही थी, और एक जिन तो उन्हें live TV पर panic attack आ गया, और इस हाथसे के बाद वो भी shock में आ गया, और फिर वो help धुनने निकल पड़े, जहां वो कई सारे गुरूस से मिले, जिनके उनने interviews लिये, बट फिर भी उनने कोई practical solution नहीं म समझा, जिसके उपर उनने सालों research करी और ये conclusion पर आए, कि anxiety और डिप्रेशन ये सारी चीज़े mindfulness और meditation से ठीक हो सकती है, इनवेट आपको पता है, Silicon Valley में meditation को software update for the brain बोलता है, वही wired magazine में भी meditations को tech world's new caffeine भी बुला है, अब आप बोलोगे यार, meditation इतना साथा फैल क्यों रहा है focus करनी के ability को भी बहुत जादा शाप कर देता है, in fact, Yale University के एक study के according, ये देखा गया है, कि जब हम meditate करते हैं तो हमारा brain का वो हिस्सा completely deactivate हो जाता है, जो usually negative thoughts generate करता है, मतलब positive रहने में भी meditation बहुत help करता है, Harvard में करी गई एक MRI study में देखा गया था, कि जिन लोगों ने आट वीक का mindfulness का course लिया था, जहां वो आट वीक तक लगातार हर दिन meditate करते थे, वहाँ देखा गया कि लोगों का grey matter बढ़ रहा था, उनके अंदर empathy, self awareness ये सारी शीज़े बढ़ रही थी, और negativity उन लोगों की कम हो रही थी, ऐसी जब फिर author ने भी meditation को practice करना start किया, तो उनने notice करा कि कैसे वो usually बस past के बारे में सोचते रहते थे, या फिर future के बारे में anxious होते रहते थे, लेकिन फिर जब meditation उनने किया, तो उनको शान्ती मिलना start हुई, उनका brain actual में relax होना start हुआ, जैसे कि आपको पते ये होती है, उसे थोड़ा relaxation का time मिल पाता है, इसलिए आप भी meditation की habit ज़रूर डालो, और फिर आते हैं next habit पे, जो है build muscles, देखो दोस्तों एक बात दम सच सच बोल रहा हूँ, एक आदमी का कई बार manly दिखना बहुत जरूरी है, देखो दोस्तों आज कल के टाइम पे तो, इस topic स कई सारी controversies है, लेकिन personally मुझे लगता है, एक आदमी का आदमी जैसा दिखना अच्छा है, और one of the best चीज जो manly दिखने के लिए आप कर सकते हो है, muscles build करना, muscular strong बनना, fit रहना, because देखो, जब आप है न, physically attractive बनते हो, तो automatically आपका self confidence होता है न, वो mirror के सामने आपने आपको decisions लेने में भी help करता है, no बोलने में भी help करता है, rejection के डर से भी बचाता है, even motivated फिल करने में भी आपको help करता है, because कई सारे लोगों को लगता है न, कि या और unmotivation, laziness ये सारी चीज़े तो दिमाग में होती है, बट ऐसा ज़रूरी नहीं है, UCLA Brain Research Institute के psychologist, Alan Bladesdale, जो एक researcher है, उन healthy lifestyle अपनी सिंदगी में लेगा हो, अब देखो यहाँ पर मैं आपको specific habit नहीं बताने वाला हूँ, कि जिम जाओ, cycle चलाओ, swimming करो, running करो, नहीं, जो भी आपको सही लगता है, जो भी healthy habit आपको सही लगती है, आपकी health को improve करने में जो आपकी मदद कर सकती है, वो करना problem हो रही है, हम सब लोग की diet बहुत जादा खराब है, हम लोग बराबर पानी नहीं पीता है, exercise नहीं करता है, बराबर सोते नहीं है, और फिस सारा blame अपने mind पे डाल देता है, कि यार मुझसे तो हो ही नहीं पाता है, कैसे होगा भाई, जब सही खाना पीना ही नहीं है, हमार कर रहे हो, और जितने भी पुरजे हैं, उसमें oil डालने के बज़ा, उसमें मिटी घुसा रहे हो, या गंदगी डाल रहे हो, और फिर expect करो कि कार अच्छी चलनी चाहिए, तो ऐसा कैसे हो सकता है, similarly, आपकी भी body को, आपको physically अच्छा बनाना है, ताकि आप उसकी help से बुक के बारे में पता होगा, एक बुक है, जिसका नाम है Your Brain on Porn by Gary Wilson, जो कि बहुत इंटरस्टिंग बुक है, इस बुक में ऑथर कई सारी इंटरस्टिंग चीज़े बताते हैं, कि कैसे आज के डाइम पे पर पॉन एडिक्शन बहुत जादा बढ़ता ही जा रहा है, पॉन परसेंट तक कम हो चुका है, आदा हो गया है, दुनिया भर में मेल्स की स्ट्रेंथ, उनका इंडिरेंस बहुत कम होता जा रहा है, बट स्टिल आजकल इसे ऐसा पोर्टरी किया जा रहा है, कि ये सब तो नॉर्मल है, वीक होना कोई बुरी बात नहीं है, इस ओकी तो बी व पर्टरोन लेवल है, वो 145% तक बढ़ जाते हैं, और एक मेल के लिए जहाँ टेस्टोस्टोस्टोरन लेवल गिरते ही जा रहा है, ये किसी अमरत से कम नहीं है, इसलिए एक चीज़ को करके भी आप अपनी टेस्टोस्टोरन लेवल बढ़ा सकते हो, अपनी मस्क्यूलिनि पहला या तो उस प्रॉब्लम को solve करो या दूसरा उसे भूल जाओ नवी सुनने में काफी simple लग रहा होगा पर आपको पता ही है जादतर लोग ये दोनों चीज़े ही नहीं करते है वो करते हैं तीसरा option जहां पर उस problem के बारे में बस सोचते रहते हैं बात करते रहते हैं complain करते रहते हैं criticize करते रहते हैं और victim feel करते हैं और ये सारी चीज़े ही weak लोगों की निशानी होती है जो आपको life में कभी कुछ बड़ा करने नहीं देगा बस रोते हुए लेटे रहना complain करते रहना बहुत आसान चीज है लेकिन उठके उससे रेट काम कर पाना मुश्किल चीज है जो बहुत कम लोग कर पाते हैं बड़ आपको वही करना है दो याद रखो जिन्दगी में कोई भी negative चीज हो या positive चीज हो आपको दोनों से deal करना आना चाहिए जैसे कि अगर आपका फोन टूड गया है तो ठीक है नया फोन खरीदने के उपर काम करो अगर आपका break up हो गया है तो अपनी personality अपनी physique इंप्रूफ करने के उपर काम करो ताकि आप दूसरा attractive partner ढूँन सको जॉब से निकल गई है तो फटा फटा अपनी skills के उपर काम करो और next job ढूँने लग जाओ अपने आपको upskill करो, time waste मत करो क्योंकि जब तक आप इस सारी चीज़ें नहीं करोगे तब तक problem solve नहीं होगी या फिर दूसरी तरफ, अगर ऐसा हो गया कि आपका पैसा गिर गया है तो अगेन, और पैसा कमाने पर काम करो get over it जो चीज़ चली गई, चली गई लेकिन जो चीज़ आप आगे कर सकते हो, उसके ओपर focus करो ये एक simple habit भी आपकी जिन्दीगी को completely change कर देगा trust me बट इसके साथ-साथ ये last habit भी ज़रूर याद रखो जो है, do things now आपको पता हो, कुछ ताइम पहले एक movie आया थी, top gun, maverick जिसके अंदर एक rooster नाम का character होता है जो बहुत ही under confident feel कर रहा होता है उसे लगता ही निए कि वो अपने mission को पूरा कर पाएगा तब जो Tom Cruise होता है जिनका character name maverick होता है वो से बस एक line बोलता है don't think, just do नव बंदा इस बात को सुनता है, समझता है और फिर बिना ज़दा सोचे actions लेना start करता है और फिर वो mission को पूरा कर भी देता है नव ऐसे तो ये movie में बताई गई चीज थी लेकिन ये reality में बहुत ज़दा apply करती है कई बार ऐसा होता है ना कि हम लोग चीजों को लेके बहुत ज़दा सोचन लग जाते है कि यार books तो पढ़ना है, बट कैसे पढ़ूँगा बोर होगा, कंटाल आएगा यार video तो बनाना है, बट कैसे बनाऊँगा ये problem है, वो problem है, दुनिया भर की चीज़े वो सोचन लग जाता है, इंस्टेट अगर वो सीधा action लेना start करे, तो धीरे-दीरे उसके सारे problems का solution भी उसको मिली जाएंगे बट problem ही है कि आजकल हम लोग है actions लेने से बहुत डरते हैं चीज़े सीख तो लेंगे, सुन भी लेंगे बट actions लेने से खतराएंगे और वही चीज़ आपको नहीं करनी है अगर आप कोई भी चीज़ अच्छे सीख रहे हो, तो उसके बाद आप action लेना भी start करो, एक go-go mode पर रहो ऐसा wait-wait करके think-think वाले mode पर मत रहो कभी-कभी time निकाल के सोचना बहुत अच्छी बात है लेकिन सोचने के साथ-साथ जो चीज़ और ज़्यदे important वह है actions लेना, इसलिए उसके ओपर focus करो और अगर आपको ऐसी book summaries देखने में interest है या आप चाहते हो कि इन सारी habits को आप अपनी life में और apply कर सको या अगर आप चाहते हो कि इन habits से लेटर आपको कोई books पढ़ना है, सुनना है तो उसके ओपर भी जो मैंने summaries बना के रखिया है उसके भी link मैं I button in description मैं देदूँगा एक playlist बना के जहां से जाके आप इन habits के ओपर और वीडियो देख सकते हो उस से लेट जो book summaries है वो देख सकते हो जिसमें आपको और practical steps मिलेंगे इन habits को reality में अपनी life में apply करने का और अगर आप ऐसी books की बाते सीखते रहना चाहते हो दुनिया के सबसे बड़े book summary चैनल पे तो आप चैनल को subscribe करके bell icon जरूर दबाना इस वीडियो को share जरूर कर देना ताकि लोगों के अंदर भी बुरी आदते साथ के अच्छी आदते आना start हो reading के habits आना start हो जो आपकी और हमारी family की हमारी खुद की और हमारे पुरे देश के future को bright बना सकता है तो मिलते हैं next वीडियो में तब तक के लिए like करें आपको क्या लगता है और कौन सी habit अपनी जिंदगी में हमें लानी चाहिए comment करके जरूर बताना अभी के लिए तता ही thanks for watching